दोस्तों अगर आप किसी भी तरह का UPI payment ऐप इस्तेमाल करते हो, आजकल तो बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है हमारे पास, जैसे कि गवर्नमेंट का ऑफिशियल तो भीम ऐप है ही है, इसके अलावा PhonePe है, गूगल पे है, पेटीएम है, और आजकल तो अभी रिसेंटली आपको पता होगा व्हाट्सएप ने भी व्हाट्सएप पेमेंट सर्विस शुरू कर दी है, राइट। तो ऐसे में कहने का मतलब ये है कि आप किसी भी तरह के UPI payment एप्लीकेशन का यूज करते हैं तो आपके लिए यहां पर चेतावनी निकल कर आ रही है। खुद NPCI ने इसको लेकर Alert भी जारी किया। NPCI कौन है? तो NPCI का मतलब है दोस्तों कि National Payments Corporation of India जो है ना, जो कि ये यूपीआई के जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं और इस सिस्टम को हैंडल मैनेज करता है। तो ऐसे में कहने का मतलब ये है कि NPCI ने भी ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है और Alert किया आपको। अब क्या चीज है और क्या मैटर है, तो आप किसी भी तरह के जैसे PhonePe, पेटीएम मैंने आपको बताया ना, इनका यूज करते हो ना, तो आपको ये जानकारी जरूर जान लेनी चाहिए। देखिए NPCI ने ट्वीट करके क्या लिखा, to create a better architecture for the growth of U P I transactions, the U P I platform will be under an upgradation process for next few days from one A M to three A M. Users may face inconvenience, so we urge you all to plan your payments. हम्म कैसे लगी इंग्लिश पहले तो ये बताओ आप। और ये कहने का मतलब ये है दोस्तों कि हिंदी में अगर मैं आपको बताऊं ना, तो कहने का मतलब ये है कि NPCI ने ट्वीट करके बताया कि UPI ट्रांजैक्शन का जो प्लेटफॉर्म है ना, UPI प्लेटफॉर्म, उसको अपग्रेड किया जा रहा है, ठीक है ना। इसलिए नेक्स्ट फ्यू डेज यानी कि अगले कुछ दिनों के लिए आपको रात में एक बजे से लेकर तीन बजे तक from one A M to three A M आपको UPI ट्रांजैक्शन में कोई इनकन्वीनियंस या प्रॉब्लम या ट्रांजैक्शन फेल जैसी समस्याएं आ सकती हैं। कब? केवल रात में दो घंटे, एक ए एम से तीन ए एम तक, ठीक है ना। तो ऐसे में आप अपने पेमेंट्स जो है उनको दिन में प्लान करके रखें, दिन में शेड्यूल कर दें आप। UPI ने यही चीज ट्वीट करके बताई है। सिंपली कहने का मतलब ये है दोस्तों कि रात में UPI प्लेटफॉर्म का अपग्रेडेशन चल रहा है। कई बार जैसे कि बैंकों की नेट बैंकिंग वगैरह का भी मेंटेनेंस अपग्रेड चलता है ना, तब नेट बैंकिंग बंद रहती है सिंपली, राइट। ठीक उसी तरह से UPI ट्रांजेक्शन का अपग्रेड चल रहा है UPI प्लेटफॉर्म का। सो आप किसी भी ऐप से UPI ट्रांजेक्शन करोगे रात में एक बजे से लेकर तीन बजे तक, तो आपको कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, आपका पेमेंट फेल वगैरह हो सकता है। तो कहने का मतलब सिंपली ये है कि आप अपने पेमेंट को दिन में प्लान कर लें। ओके, ये छोटा सा अपडेट था, एक मिनट का, उम्मीद है आपको जानने को मिला होगा। आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना दोस्तों कि आप UPI ट्रांजेक्शन के लिए सबसे ज्यादा कौन सा ऐप यूज करते हो, PhonePe, Paytm, भीम, गूगल पे या व्हाट्सएप पे या और एनी अदर। कमेंट करके बताइएगा। और बाकी इस वीडियो को लाइक करना, शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर। और अगर आप DLS news channel पर पहली बार आए हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा देना ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स तुरंत आपके मोबाइल पर मिलते रहेंगे। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।